आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. आइए जानते हैं aaj ka rashifal.
मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। ये संपूर्ण राशिफल है रविवार 14 July 2024 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2081 आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि, जो कि दिन के दो बजकर उन्नीस मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत नवमी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र चित्रा रहने वाले रात्रि के आठ बजकर नौ मिनट तक, तदुपरांत स्वाति नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज ऐसा कुछ नहीं है। मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार जानना है, एक एक मुहूर्तों में जानना है, तो डिस्क्रिप्शन में आज के Dharma Shiksha पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप आज का पंचांग और भी विस्तार जान सकते हैं, एक एक मुहूर्तों में जान सकते हैं आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक तो जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। मित्रों आज के 12 राशि का राशिफल हम जानें इससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक नजर डालें आज के ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि इसी पे पूरा राशिफल निर्भर करता है। आज मंगल गुरु के साथ वृष राशि में, सूर्य मिथुन राशि में, बुध शुक्र दोनों के साथ कर्क राशि में, चंद्रमा केतु के साथ कन्या राशि में, शनि कुंभ राशि में, राहु मीन राशि में विराजित है। कन्या राशि में चंद्रमा सुबह के छह बजकर पचपन मिनट तक रहने वाले हैं। तदुपरांत चंद्रमा का तुला राशि में फिर प्रवेश हो जाएगा। तो राशिफल हम आज का तुला राशि के हिसाब से ही जान रहे हैं। तो आइए इन्हीं सभी ग्रहों का मिला हाल आज के राशिफल में हम जानेंगे। बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा आज सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप अपने कामों में मजबूती के साथ डटे रहेंगे। अपने बच्चों के साथ आपका समय अच्छा बीतेगा। कई मायनों में आज का दिन आपके लिए चुनौतियों से भरा रह सकता है। आज अगर आपको जीवन का कोई बड़ा फैसला लेना हो तो किसी अनुभवी लोग की सलाह जोड़ लें। आपके मन में आज कोई नकारात्मक विचार आ सकते हैं, जिससे आपके कार्य प्रभावित भी हो सकते हैं। आज आपकी बोली गई बातों को आपके प्रतिद्वंदियों द्वारा तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा सकता है, तो कुछ भी बोलने से पहले सावधानी बरतें। किन्हीं किन्हीं जातकों के उनके पिता के साथ संबंध बिगड़ सकते हैं, तो यहाँ पे आपको सावधानी निश्चित तौर पर रखनी चाहिए। आज अगर घर के बड़े का आशीर्वाद लेकर किसी काम के लिए निकलेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। ऑफिस या व्यापार में आपके सहकर्मियों के साथ आपका दिन अच्छा बीतेगा। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। जो जातक व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाभ हो सकता है। समान व्यापारियों के बीच आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। आवश्यकता होने पर आपके भाई बहनों से आपको आर्थिक मदद भी मिल सकती है। नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज के दिन अच्छा रहने वाला है। ऑफिस में जो सहकर्मी हैं, साथ में काम कर रहे हैं और सीनियर, इनके बीच आपका मान सम्मान बढ़ेगा।
विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थी आज अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता को महसूस करेंगे। ज़्यादा मेहनत करेंगे तो ही आपको सफलता की प्राप्ति होगी। स्वास्थ्य की बात करेंगे तो स्वास्थ्य की दृष्टि से कुल मिला के आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। किन्हीं किन्हीं जातकों को किसी प्रकार की चिंता भी रह सकती है। प्रेम संबंध की बात करें तो विवाहित जातकों को आज जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा। जो जातक अविवाहित है उन्हें नया पार्टनर भी मिल सकता है। आज किन तांबे के बर्तन में पानी पिएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग केसरिया रंग, लकी नंबर आठ रहने वाला है। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित हैं, जिसके फलस्वरूप आज आपके कार्यों की अधिकता रहेगी। कार्य क्षेत्र में परिवर्तन का मन भी आपका हो सकता है। आज आप अपनी वाणी की मधुरता से बहुत सारे कार्यों को निपटा सकते हैं। अगर आप अपनी वाणी पर अंकुश नहीं लगाएंगे तो बहुत सारे लोगों के आक्रोश का सामना आपको करना पड़ सकता है। शासन और सत्ता के लोगों से कुछ सहयोग आपको मिल सकता है। आपके परिवार की प्रतिष्ठा बढ़ेगी। अगर कुछ नया कार्य आरंभ करना चाहते हैं तो उसमें कुछ समस्या उत्पन्न हो सकती है। मन में किसी प्रकार की चिंताएं भी रह सकती है। व्यापार और धन की बात करें तो अगर कहीं आपके पैसे बकाया हैं तो वहां से पैसे वसूली की पूरी संभावना बन रही है। पिछले कर्ज को आप चुका पाएंगे। व्यापार में अगर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आ रही है तो उसे खत्म करना अब अति आवश्यक हो गया है। इससे वरना बहुत ही ज़्यादा हानि का सामना आपको आगे चलकर करना पड़ सकता है। विद्यार्थी की बात करें तो आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा, लेकिन सफलता प्राप्त करने के लिए आपको और भी ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य की बात करें, जिन जातकों को जोड़ों का दर्द या गठिया से संबंधित समस्या रहती है उन्हें आज थोड़े परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है। आज आपको तनावपूर्ण वातावरण में रहने की सलाह बिल्कुल भी नहीं दी जा रही है। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपका पारिवारिक जीवन सुखमय रहेगा। जीवन साथी को समय दें और उसे समझें, इससे आपके प्रेम संबंध में नई ऊर्जा का संचार भी होगा। लेकिन प्रेम संबंधों में सोच समझकर आगे बढ़ें। किसी तीसरे व्यक्ति की वजह से अपने प्रेम संबंध में दरार उत्पन्न ना होने दें। आज के गेहूं से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सफेद रंग, लकी नंबर ग्यारह। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको कई प्रकार के परेशानियों से मुक्ति मिल सकती है। कलात्मक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। आपके व्यक्तित्व में सकारात्मक बदलाव आ सकता है। आज अपनी माता के साथ कुछ समय जरूर बिताएं और उनकी मन स्थिति को समझें। इससे आपको असीम मन की शांति प्राप्त होगी। यदि आप शादीशुदा हैं तो आपके ससुराल पक्ष से किसी के साथ वाद विवाद हो सकते हैं, तो यहाँ पे आपको सावधानी बरतनी चाहिए। आज अपने बच्चों की पढ़ाई को लेकर चिंतित रह सकते हैं। इसके लिए आपको अपने बच्चों की पढ़ाई में रुचि समझनी होगी। बच्चों को उनके करियर के प्रति प्रेरित भी करें।
व्यापार और धन की बात करें तो व्यापारियों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, जिसका फायदा आपको भी व्यापार में मिलेगा। आज किसी जरूरतमंद व्यक्ति को धन का दान जरूर करें। नौकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। नौकरी में परिवर्तन का मन आपका हो सकता है। कुछ जातकों को सट्टेबाजी से लाभ भी हो सकता है। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों का मन चंचल रह सकता है। अपने आप को सोशल मीडिया और मोबाइल फोन से थोड़ा दूर रखें। अब आपको अपने कैरियर के प्रति सचेत भी हो जाना चाहिए। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको किसी प्रकार की चिंता रह सकती है। मन अशांत भी रहेगा। जो तक पहले से बीमार है उन्हें अपने स्वास्थ्य का ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आप जीवन साथी को समय दे पाएंगे। जीवन साथी पर किसी प्रकार का शक करने से पहले सच्चाई को जानने की कोशिश करें। अगर आप लंबे समय से प्यार के इजहार की सोच रहे हैं तो यह समय आपके लिए अच्छा साबित हो सकता है। आज के दिन हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग काला रंग, लकी नंबर चार रहने वाला है। बात करेंगे कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप किसी पर भी अपनी बातें थोपने की कोशिश ना करें। आपको यहाँ से नुकसान हो सकता है। आपके दोस्तों के साथ अच्छे संबंध बना के रखने का प्रयास करना चाहिए आपको। उनसे लड़ाई झगड़े की संभावना बन रही है। शांति से अगर काम लेंगे तो आपके बहुत सारे काम बन भी सकते हैं। अपने लग्न और आत्मविश्वास से आप अपने कार्यों को बेहतर ढंग से कर पाएंगे। जो तक मीडिया से जुड़े हुए हैं उनके लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। व्यापार और धन की बात करें तो आज अपने साहस और पराक्रम के बल पर अपने कार्य क्षेत्र में स्थिति को सुधार सकते हैं। आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा। यश और कीर्ति में वृद्धि भी होगी। आपके व्यापार में तेजी देखने को मिलेगा। अपने काम पर फोकस रहें, इससे आपको फायदा होगा। नौकरी करने वाले जातकों के अपने सीनियर अधिकारियों से मतभेद आज बढ़ सकते हैं, तो यहाँ पे आपको सावधानी निश्चित तौर पर रखनी चाहिए। अपने फिजूल खर्चों पर भी नियंत्रण रखना चाहिए आपको। विद्यार्थी की बात करें तो आज विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में शुभ फलों की प्राप्ति होगी, तो डटकर मेहनत करें, सफलता इसी से मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें, जिन जातकों को जोड़ों का दर्द रहता है उन्हें आज परेशानी हो सकती है। आज आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। व्यायाम करें, योग करें, इससे आपको स्वास्थ्य में फायदा भी होगा। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपके जीवन साथी के साथ किसी दूसरे की वजह से मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं, तो कुछ भी ऐसा सोचने से पहले बातों को गहराई से जानने की कोशिश जरूर करें। आज की अगर मसूर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सिल्वर कलर, लकी नंबर छह रहने वाला है। बात करेंगे अब सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा तीसरे स्थान में विराजित हैं, जिसके फलस्वरूप आज आपको आपके छोटे भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा। आप किसी जरूरतमंद व्यक्ति की मदद आज जरूर करें, इससे आपको जीवन में फायदा होगा। आपके पिता या उच्च अधिकारियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा। सामाजिक कार्यों में आपकी रुचि बनी रहेगी। मन में नए नए विचार आएंगे, इन विचारों को सहेज कर अपने जीवन में आगे बढ़ें। स्वादिष्ट भोजन का आनंद भी उठा पाएंगे। परिवार के साथ किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के या धार्मिक कार्य करने के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं। आज किसी गलतफहमी के कारण आपके और आपके प्रियजनों के बीच लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, तो यहाँ पे सावधानी भी रखनी चाहिए।
व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको आपके करियर में सफलता की प्राप्ति होगी। आज आप अपने विरोधियों पर विजय प्राप्त कर पाएंगे। आर्थिक मामलों में आपको सफलता की प्राप्ति होगी। परिवार के किसी व्यक्ति से आपको धन लाभ भी हो सकता है। जो यहाँ तक नौकरी करते हैं उनको ऑफिस में ऐसे लोगों से सावधान रहना चाहिए जो उनके दोस्त तो हैं लेकिन उनकी छवि बिगाड़ने की कोशिश भी करते रहते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मिलाजुला रहने वाला है। पढ़ाई से आपका मन भटकेगा, ऐसे में अपने लक्ष्य का ध्यान करेंगे तो आपको फायदा भी होगा। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहने वाला है। चुस्ती और फुर्ती का अनुभव करेंगे, लेकिन आपको मौसमी बीमारियों से सचेत रहना चाहिए। मौसमी बीमारियां आपको परेशान कर सकती हैं। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आप जीवन साथी के साथ समय बिताएं, इससे आपको और आपके जीवन साथी को दोनों को अच्छा महसूस होगा। आज के दिन चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग भगवा रंग, लकी नंबर रहने वाला तीन। बात करेंगे अब कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपका मन आत्मविश्वास से भरपूर रहेगा, लेकिन मन में नकारात्मक विचार भी आ सकते हैं। छोटी मोटी परेशानियां भी आएंगी, लेकिन उन परेशानियों पर विजय प्राप्त करने की कोशिश करें। कुछ नए विचार आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकते हैं। आज अगर किसी की मदद करते हैं तो उसका फायदा आपको भी कहीं ना कहीं जरूर मिलेगा। बिना जांच पड़ताल किए किसी व्यवसाय या कानूनी दस्तावेज पर हस्ताक्षर तो बिल्कुल भी ना करें, इससे आप मुश्किलों में पड़ सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको व्यापार में लाभ होगा। व्यापार में जो भी आपके प्रतिद्वंदी हैं उन पर आप विजय प्राप्त कर सकते हैं। जो अब तक नौकरी कर रहे हैं उनके लिए आज के अच्छा रहने वाला है। आपके सीनियर या बॉस आपके कार्य से प्रभावित हो सकते हैं, लेकिन आपको सलाह दी जाती है कि अपने बॉस के सामने खुद की पैरवी ना करें, इससे आप नेगेटिव में जा सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले विद्यार्थी अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति से लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं, तो अपनी पढ़ाई पर ध्यान दें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको मौसमी बीमारियों को लेकर सतर्कता रखनी चाहिए। आपके शारीरिक और मानसिक बीमारी की जड़ आपका दुख हो सकता है। व्यायाम करें, खुली हवा में टहलें, आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो अपनी बातें अपने जीवन साथी पर थोपने से आज कलह की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। अपने जीवन साथी को बराबर का अधिकार दें, इससे आपके संबंध मधुर होंगे। आज के हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ब्राउन कलर, लकी नंबर एक रहने वाला है। बात करेंगे अब तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा आज प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको आपके दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा। आज कोई भी निर्णय भावुकतावश ना लें, ऐसे निर्णयों से आप, आप परेशानी में पड़ सकते हैं। बेरोजगार जातकों को रोजगार की प्राप्ति होगी। आपको आज भाग्य का साथ भी मिलेगा। परिवार के किन्हीं दो सदस्यों के बीच मनमुटाव बढ़ सकता है। अगर आज पूरे परिवार के साथ किसी धार्मिक कार्य को करेंगे तो उसमें आपको सफलता भी मिलेगी। आज आपको आपके सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा, लेकिन ध्यान रहे वह आपके काम का क्रेडिट भी लेने का प्रयास कर सकते हैं। आज किसी सुनी सुनाई बातों पर आंख मूंद कर भरोसा ना करें, सच्चाई को परखें तभी आगे बढ़ें।
व्यापार और धन की बात करें तो व्यापारियों को आज कोई भी निर्णय बहुत ही सोच समझ कर लेना चाहिए। किसी अचानक से आई चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ सकता है, तो इसके लिए पहले से ही सचेत रहें। अगर कहीं निवेश करने का मन बना रहे हैं तो एक बार अनुभवी लोगों की सलाह जरूर लें। कर्ज लेने से तो बिल्कुल आपको बचना चाहिए। आज बात करेंगे विद्यार्थी की। आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा। आप जिस लक्ष्य की प्राप्ति चाहते हैं उसके लिए अच्छी योजना बनाकर कड़ी मेहनत करें, सफलता मिलेगी आपको। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना चाहिए। जिन जातकों को हाई या लो ब्लड प्रेशर की शिकायत रहती है वह आज अच्छा महसूस करेंगे। प्रेम संबंध की बात करें तो आज अपने जीवन साथी के साथ आपकी नोकझोंक भी हो सकती है, बाद में सब कुछ ठीक भी हो जाएगा। अविवाहित जातक प्रेम संबंध में कोई भी नया रिश्ता बनाने से पहले सामने वाले को जरूर परखें। आज आपके प्रेम संबंध में किसी प्रकार की चिंता उत्पन्न हो सकती है। आज के दिन केला खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग फिरोजी रंग, लकी नंबर रहने वाला है सात। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा बारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप अगर आप किराए के मकान में रहते हैं तो आपके मकान मालिक के साथ संबंध बिगड़ सकते हैं, तो यहाँ पे आपको सावधानी बरतनी चाहिए। आज आपको संतान की तरफ से खुशी हो सकती है। परिवार में सकारात्मक वातावरण इसका बनेगा। किसी पुरानी समस्या का अंत भी संभव है। आपके आत्मविश्वास में कमी आ सकती है। साथ ही अपने वाणी पर नियंत्रण भी रखें, क्योंकि आज आपके लड़ाई झगड़े के योग भी बन रहे हैं। ऑफिस में आपके सीनियर आपको किसी काम को लेकर उकसा सकते हैं। धैर्य से काम लें, यह एक सोची समझी साजिश भी हो सकती है। व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको व्यापार में हानि का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप किसी के साथ पार्टनरशिप पर व्यापार करते हैं तो उनके साथ मिलकर आप अपने व्यापार को लाभ में ले जा सकते हैं। अगर अच्छी योजना बनाएंगे, उस पर अमल भी करेंगे तो आप अपने हानि को लाभ में बदल सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों का मन चंचल रहेगा। पढ़ाई के अलावा अन्य चीज़ों में समय बर्बाद ना करें, अपने पढ़ाई पर ध्यान दें। शिक्षा के क्षेत्र में विद्यार्थियों को आज दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका मन अशांत रहेगा। मेडिटेशन करना आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकता है। जो जातक हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज या दिल के रोगी हैं, उन्हें अपना ध्यान विशेष तौर पर रखना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी को समय दें, उनकी भावनाओं की कद्र करें। इससे आपके प्रेम संबंधों में मिठास उत्पन्न होगी। प्यार के इजहार करने के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आज के दिन दूध से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग काला रंग, लकी नंबर ग्यारह रहने वाला है। बात करेंगे अब धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा आज ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप जो मेहनत आपने अपने बीते दिनों में किया है उसका फल आपको अब मिलेगा, जिसके कारण आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। आज आप कोई भी नया कार्य करने के लिए प्रेरित भी रहेंगे। इस नए कार्य से आपको सफलता भी मिलेगी।
नए लोगों से मिलना, दोस्ती होना संभव है। आपको आज कुछ पारिवारिक समस्या का सामना भी करना पड़ सकता है, लेकिन अगर आप अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करेंगे तो पारिवारिक समस्या सुधारने में आपको सफलता प्राप्त होगी। आज आपके धैर्य में कमी आ सकती है, जिसके कारण आपके बने हुए कार्य भी बिगड़ सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो आज आप अपने बात करने की क्षमता और काम करने की क्षमता से अपने व्यापार में वृद्धि कर पाएंगे। आपकी आय में बढ़ोतरी होगी। जो अब तक नौकरी कर रहे हैं उनके सीनियर अधिकारी उनसे प्रसन्न रहेंगे। आज किसी को कर्ज देने से बिल्कुल बचें। आज कोई बहुत जरूरतमंद व्यक्ति ना हो तो उसे पैसे उधार ना दें, ऐसे पैसे आपके डूब सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के अच्छा रहने वाला है। आज अपनी पढ़ाई के लिए अनुकूल स्थिति का अनुभव करेंगे तो ऐसी स्थिति का लाभ जरूर उठावें, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी पढ़ाई पर ध्यान दें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज अपने खान पान का ध्यान रखें। पेट संबंधित दिक्कत का सामना आपको करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें, छोटी छोटी बातों को लेकर आप अपने जीवन साथी से आज उलझ सकते हैं। एक दूसरे से वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, लेकिन यह सब होने के बावजूद आपके रिश्ते मधुर बने रहेंगे। जीवन साथी या प्रेमी प्रेमिका के साथ समय बिताएं, इससे आपके प्रेम संबंध बने रहे, अच्छे बने रहेंगे। आज के चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग बैंगनी रंग, लकी नंबर सात रहेगा। बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके कार्य क्षेत्र में आपको सम्मान की प्राप्ति होगी। आप जो भी काम करते हैं उसमें आपको प्रोत्साहन मिल सकता है। आपके प्रतिद्वंदियों को परास्त करने में आपको सफलता की प्राप्ति होगी। अपने घर के कार्यों में आज आप व्यस्त भी रह सकते हैं। भगवान के प्रति आपकी आस्था बढ़ेगी, लेकिन संतान की तरफ से थोड़ी चिंता भी आपको रह सकती है, तो अपने संतान का ध्यान रखें। आज घर में कलह का माहौल भी बन सकता है। आज आप आत्मविश्वास से भरपूर रहेंगे, परंतु पिता के स्वास्थ्य से थोड़ा चिंतित भी रह सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो आज आप में आत्मविश्वास भरपूर होने के कारण आप मानसिक तौर पर मजबूत नजर आएंगे, जिसका फायदा आपको भी व्यापार में मिलेगा। जो अब तक नौकरी कर रहे हैं उन्हें अपने सहकर्मियों से चुनौती आज मिल सकती है। आज आपके खर्चे ज़्यादा हो सकते हैं, तो फिजूल खर्चों पर नियंत्रण जरूर रखें। विद्यार्थी की बात करें तो आज आपके मित्र आपका ध्यान पढ़ाई से भटका सकते हैं। मोबाइल फ़ोन में ज़्यादा समय बर्बाद ना करें, अपने पढ़ाई पर ध्यान दें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना चाहिए। कोई पुरानी बीमारी आपको आज परेशान कर सकती है। कुछ जातकों को जोड़ों का दर्द परेशान कर सकता है, तो हल्का व्यायाम करना आपके लिए अति उत्तम रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी के साथ आज आप समय बिता पाएंगे। साथ ही आप यह भी जान पाएंगे कि आपका पार्टनर आपसे कितना प्यार करता है। आज के दिन उड़द की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग काला रंग, लकी नंबर तीन रहने वाला है। बात करेंगे kumb राशि की। kumb राशि में चंद्रमा नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप अपनी बातों को समाज में अच्छे ढंग से रख पाएंगे, जिसके फलस्वरूप आपके चाहने वालों की संख्या में वृद्धि भी होगी। अगर आप राजनीति से जुड़े हुए हैं तो उसका भरपूर लाभ भी आपको मिलेगा।
आपके संतान का सहयोग आपको प्राप्त होगा। कोई फंसा हुआ रुका हुआ काम भी आपका आज पूरा हो सकता है। सरकारी कार्यों से आपको आज लाभ भी मिलेगा। आज आपको आपके मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। आज आप मानसिक शांति का अनुभव करेंगे। कुछ जातक किसी अज्ञात भय से परेशान भी रह सकते हैं। आज व्यापार और धन की बात करें, चाहे व्यापार करते हो, जॉब करते हो, आपके अधीनस्थ कर्मचारियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा। किसी करीबी मित्र या सगे संबंधियों की मदद से आपके व्यापार में लाभ भी हो सकता है। आज आपके व्यापारिक प्रतिद्वंदी आपको व्यापार में नुकसान पहुंचाने की कोशिश भी कर सकते हैं, लेकिन व्यापार में आपकी स्थिति फिर भी अच्छी बनी रहेगी। जिन जातकों को मकान या गाड़ी की तलाश है, उनकी तलाश पूरी हो सकती है। जो तक नौकरी कर रहे हैं उनके लिए भी आज के अच्छा रहने वाला है। ऑफिस में कोई नई जिम्मेदारी आपको दी जा सकती है। आपके ट्रांसफर होने के योग भी बन रहे हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के अच्छा रहने वाला है। जो विद्यार्थी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी सफलता मिल सकती है। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहने वाला है। मानसिक शांति का अनुभव भी करेंगे। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों को सुदृढ़ बनाने के लिए आज अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं। अपने आप को ऊंचा और अपने जीवन साथी को नीचा दिखाने की कोशिश तो भूल कर भी ना करें। इससे वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। जिन अविवाहित जातकों को साथी की तलाश है उनकी खोज आज पूरी हो सकती है। आज के दूध से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ब्राउन कलर, लकी नंबर छह रहेगा। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको परिवारजनों का साथ मिलेगा, खास करके बड़े भाई बहनों से। माता पिता से भी कुछ आर्थिक सहयोग मिल सकता है। परिवार में सुख शांति का माहौल भी बना रहेगा, जिसके फलस्वरूप घर में सकारात्मकता भी रहेगी। आज आपके लिए लड़ाई झगड़े के योग बन रहे हैं तो आपको अच्छे संबंध बना के रखने होंगे, खास करके सगे संबंधियों से, पड़ोसियों से। किन्हीं किन्हीं जातकों को कोई अच्छा दोस्त भी मिल सकता है, लेकिन किसी नए पर भरोसा करने से पहले उसकी जांच जरूर करें। आज आपके जिद्दी रवैये की वजह से आपको कुछ नुकसान भी हो सकता है, तो कल्पनाओं के पीछे ना दौड़ें, सोच समझकर ही काम लें। अपने पिता और धर्मगुरु की सलाह से कार्यों को करेंगे तो आपको सफलता प्राप्त होगी। व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको व्यापार में कड़ी चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन इन चुनौतियों से घबराएं नहीं, बल्कि इसका सामना डट कर करें। आज किसी से पैसे उधार लेने से बिल्कुल बचें। आज कर लिए गए पैसे जल्दी से चुका नहीं पाएंगे। जो तक नौकरी कर रहे हैं उनके सहकर्मियों के साथ उनके संबंध बिगड़ सकते हैं। आज आपके सहकर्मी आपके बड़े प्रतिद्वंदी भी साबित हो सकते हैं। इससे बचने के लिए अपने सीनियर के सामने अपने आप को अच्छे से प्रेजेंट करें। आज आपके खर्चों में भी वृद्धि होगी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। अपने समय को बर्बाद करने से बचें। समय का एक एक पल महत्वपूर्ण है, उस पल का लाभ जरूर उठावें। अभी अपना ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपने पढ़ाई पर ही लगावें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। तले भुने और मसालेदार खानों से दूर रहना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें, जीवन साथी से हल्की नोकझोंक के बाद अच्छे संबंध भी बनेंगे।
आपको कोई अच्छा पार्टनर भी मिल सकता है, लेकिन पार्टनर का चुनाव करने में सावधानी भी आपको बरतनी चाहिए। प्यार के इजहार करने से आपको आज बचना भी चाहिए। आज के दिन गुड़ खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग नीला रंग, लकी नंबर रहने वाला है 8। तो मित्रों ये तो था आज का 12 राशि का राशिफल। अब जानते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिक काल दिन के तीन बजकर तिरपन मिनट से लेकर शाम के पाँच बजकर सैंतीस मिनट तक। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल शाम के पाँच बजकर सैंतीस मिनट से लेकर शाम के ही सात बजकर इक्कीस मिनट तक। गुलिक काल में कोई भी छोटा मोटा कार्य आप कर सकते हैं और राहु काल में किसी भी कार्य को करने से बचना चाहिए। दिशाशूल पश्चिम दिशा में है। पश्चिम दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से आज यात्रा करना नहीं चाहिए, यहाँ पर आपको नुकसान हो सकता है। शुभ खाद्य पान रहने वाला है, पान का छोटा टुकड़ा भी खाकर यात्रा हम कहेंगे किसी नए कार्य को करेंगे उसमें आपको सफलता लगेगी। तो मित्रों ये तो था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें dharmashiksha के साथ और देखते रहिए dharmashiksha। जय माता दी।